नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और धमाकेदार रहने वाली है। इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि तभी आप लोग समझ पाएंगे कि सोनू चौधरी जो कह रहा है वो एकदम पत्थर की लकीर है, जो आप लोग जो हैं विगत चार महीनों से जो है देखते आ रहे हैं। ऐसे में जिन किसान साथियों ने इतना निवेदन और अनुरोध करने के बावजूद अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन से ऑल पर हिट कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा आलू से संबंधित नवीनतम जानकारियाँ और सूचना अपडेट की जाएगी तो यूट्यूब सीधा नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचाएगा, जिससे कभी भी आप जो है नवीनतम सूचनाओं से वंचित नहीं हो सकेंगे। साथ ही देश भर में चल रही आलू की गतिविधियों के बारे में भी रूबरू होते रहेंगे। तो किसान साथियों, हम तो आप लोगों को शुरुआत से ही बता रहे हैं कि आप लोग जो हैं आलू के प्रति गंभीर रूप अपनाइए, क्योंकि कुछ लोग जो हैं जो कि मंदड़िया गिरोह से जुड़े हुए हैं, वो जो हैं आप लोगों का आलू जो है सस्ती दरों पर ख़रीदने के फिराक में हैं। तो कई लोग जो हैं सस्ती दरों पर अपना आलू बेच चुके हैं। अगर आज आलू में तेज़ी नज़र आ रही है तो वो पूरी तरीके से बौखलाए हुए हैं। इस समय पर आगरा, अलीगढ़ मंडल सहित कानपुर, फर्रुखाबाद में भी आलू में जो है सौ से डेढ़ सौ रुपये प्रति पैकेट की कोल्ड स्टोरेज पर तेज़ी देखी जा रही है। ये तेज़ी यूं ही नहीं बनी है, ये तेज़ी बनी है आप लोगों के संयुक्त प्रयास से, क्योंकि हम जब कह रहे हैं कि आलू आपका सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा तो इसे बिकेगा, इसे किसी का बाप नहीं रोक सकता है। तो ऐसे में यदि आप लोग हमारा पूर्ण रूप से सहयोग करें तो निश्चित तौर पर इस मई के महीने में ही आपको जो है पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा के जो है दाम मिल जाएंगे। तो आप सभी लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में शेयर किया कीजिए, साथ ही उस ग्रुप में ज़रा शेयर किया कीजिए जिस ग्रुप में आप लोगों का आलू सस्ती दरों पर बिकवाने के लिए तमाम वो प्रयास किए जा रहे हैं, तमाम वो हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, जिससे आपके अंदर घबराहट पैदा हो और आप जो है आलू जो है नौ सौ हज़ार रुपये में भी दे जाएं। और कई जो हैं दे भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं दे रहे हो, क्योंकि ये वो लोग हैं जब हम कह रहे थे खेतों पर जब सौदे हो रहे थे कि आलू जो है आठ सौ और हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, तब ये कहते थे कि नहीं बिकेगा। लेकिन आप सभी इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि आलू जो है हज़ार ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा भी जो है खेतों से सौदे बिके हुए। इसके साथ ही जब हम कह रहे थे कि आलू जो है कोल्ड स्टोरेज गेट ग्यारह सौ बारह सौ रुपये तक खुलेंगे और खुले भी, इस बात का आप लोग प्रत्यक्ष प्रमाण भी है। कहीं मंडियाँ जो हैं गिरी भी नहीं है तो कहीं मंडियाँ जो हैं स्टैंड भी नहीं हुई हैं। आलू में बरकरार जो है साउथ की मंडी हो बेहताशा डिमांड देखी जा रही है। आलू जो है नित्य रोज़ जो है कहीं पचास पैसे तेज़ हो जाता है तो कहीं पच्चीस पैसे तेज़ होता है तो कहीं एक रुपये प्रति किलो की तेज़ी जो है देखी जा रही है। और ऐसे में कई लोग जो हैं बोलते हैं व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में क्या भैया तुम तो रोज़ाना एक दो रुपये बढ़ा देते हो, कभी सौ रुपये बढ़ा देते हो, अब तो दो हज़ार रुपये प्रति पैकेट हो जाना चाहिए। तो ये वो लोग हैं, ध्यान रखिएगा, जो अपना आलू या तो बेच चुके हैं या आप लोगों का आलू उच्च दरों पर यानी महंगी दरों पर बिक्री होते हुए देखकर इनके सीने पर सांप लौट रहा है। ये ज्वेलसी की आग में जो है इनके चेहरे जो हैं धधक रहे हैं। ये वो लोग हैं क्योंकि किसी भी व्यापारी की मंडी, इन जो व्यापारी अपने आप को कहते हैं ना हम व्यापारी हैं, इनकी औकात नहीं है कि रामेश्वर मंडी या तिरछी या मदुरई गुंटूर या जो है आपकी मेट्टियापालम या तिरछी की मंडी में जाके अपना आलू दे दें। या इन लोगों की मंडियाँ कहाँ तक हैं, नौ नौ बार कितने कहते हैं ना सामने इनकी मंडियाँ बस क्या हैं, मुल्ला जी की दौड़ मस्जिद तक। तो ये क्या है, जोधपुर, जयपुर, मुंबई का कानपुर या बिहार या ठगों की मंडी आज़ादपुर, इससे ज़्यादा इनकी औकात नहीं है कि भेज दें। जिनकी औकात है वो जो हैं आज भी खंदौली, सादाबाद, शमशाबाद, टूंडला, सिरसागंज में 1200 से लेकर बारह साढ़े बारह सौ तक के प्रति कट्टे की जो है सौदे कर रहे हैं। और छोटे मोटे सौदे नहीं कर रहे हैं, बड़े बड़े सौदे कर रहे हैं, क्योंकि साउथ में एक्स्ट्रा सुपर आलू की बेहद डिमांड है और कोल्ड स्टोरेज पर इसकी जो है शॉर्टेज है। इस वजह से आलू तेज़ बिक रहा है और कई लोग इस तेज़ी को देखकर काफ़ी जो है खिसियाए हुए हैं, खिसियानी बिल्ली की तरह खंबे नोच रहे हैं, फर्जी रिपोर्ट तक डालने की कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन आप याद रखिएगा कि इसे सोनू चौधरी कहते हैं, यदि उन किसानों का आलू एक दिन सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा तो निश्चित तौर पर आप सभी लोगों का आलू जो है पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा बिक जाएगा, क्योंकि आलू हमेशा हल्ला से बिकता है और ये लोग आपके हल्ला को दबा रहे हैं। अगर आप इस समय पर नहीं चेते तो फिर स्थितियाँ विकराल भी हो सकती हैं, लेकिन विकराल होंगी तब ना, क्योंकि आप सभी इस बात के प्रत्यक्ष रूप से गवाह हैं कि इस समय, इस साल आलू में पैदावार कम रही, कोल्ड स्टोरेज भी पूर्ण रूप से नहीं भरे गए। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में सत्तर प्रतिशत ही कोल्ड स्टोरेज भरे गए और उसमें से भी निकासी सुपर फास्ट चल रही है। अगर हम उत्तर प्रदेश की तीस अप्रैल तक का भी डाटा देखें ना, तो आज की डेट में उत्तर प्रदेश में से के उत्तर प्रदेश के हर ज़िले का भी देखें ना, तो हर ज़िले में दस प्रतिशत से लेकर आगरा जैसे ज़िले में चौदह प्रतिशत की जो है निकासी जो है इस समय पर हो चुकी है। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है कि अप्रैल माह में जो है आगरा जैसे ज़िले से चौदह प्रतिशत की निकासी, और हम बात करें हाथरस ज़िले में तो हाथरस ज़िले में पंद्रह प्रतिशत तक की जो है निकासी हो चुकी है। तो ऐसे में निकासी काफ़ी अच्छी चल रही है। अगर फिरोजाबाद ज़िले की बात करें तो फिरोजाबाद ज़िले में भी निकासी बारह प्रतिशत तक है। फर्रुखाबाद में यही निकासी अभी आठ प्रतिशत तक है, तो कन्नौज में यही निकासी नौ प्रतिशत तक है। तो ऐसे में ये कोई बड़ा इश्यू नहीं है कि जो है निकासी क्या। अब आप खुद देखिए, अगर हम उत्तर प्रदेश का ओवरऑल रेशियो देखें तो लगभग दस प्रतिशत की निकासी हो चुकी है और सत्तर प्रतिशत कोल्ड स्टोरेज भरे गए थे। सत्तर में से दस प्रतिशत निकाल दीजिए तो साठ प्रतिशत आलू बच गया। साठ प्रतिशत में अभी जो है बीस प्रतिशत बीज का भी आलू है, सी आई पी सी का आलू है, तो आलू राशन का आलू तो कम हुआ कि नहीं हुआ? अब जब आलू कम हुआ तो साउथ में भी आलू की डिमांड है और साउथ में फसलें कम है ही नहीं, तो अब जो है आगरा के आलू की डिमांड बढ़ रही है, उत्तर प्रदेश के आलू की डिमांड बढ़ रही है, तब आलू में तेज़ी की राह भी प्रशस्त हो रही है और आने वाले दिनों में 400 से 500 रुपये प्रति कट्टा और ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हो गया सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार। लेकिन यही दाम जो है आप लोगों को मिलना चाहिए, वो लोग ये इस दाम को जो है ये कोल्ड मालिक और व्यापारी ही भुनाएंगे, क्योंकि उन लोगों ने एक ऐसा चक्रव्यूह रच दिया है जिससे आप जो है घबराएंगे और घबराहट में आके जो अपना आलू सेल करेंगे। मसलन चुनाव के बाद में आलू सस्ता हो जाएगा या आलू तो बहुत है। अब क्या है कि टिकिया चोर, जिन्हें टिकिया चोर जानते हो, जिन्हें कोई आलू से लेना देना नहीं होता है, वो लोग कोल्ड मालिकों के, कोल्ड मालिक ही बनाए रखे हैं कुछ लोगों को व्यापारी, और ऐसे रेट लगाए जा रहे हैं जिससे किसान के अंदर घबराहट पैदा हो। वो किसान जो है बीस आदमी से कहे तो बोलेगा हाँ भाई सही कह रहा हो, कहूँ ना बिक रहा आलू। तो कहा जी यूट्यूबर भाई वो चूतिया बना रहे हैं हमें। यूट्यूबर आप लोगों को बेवकूफ़ नहीं बना रहे हैं, यूट्यूबर आप लोगों को वो चीज़ दिखा रहे हैं जो उन्हें भविष्य में दिखाई दे रही है कि आपका आलू अट्ठारह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, लेकिन आपके अंदर इतनी घबराहट, इतना नकारात्मकता का भाव इन लोगों ने भर दिया है जिससे आप जो हैं आलू बेचने पर लगे हुए हैं, और ये बेचना आप लोगों के लिए ही घाटे का सौदा बनेगा। क्योंकि जिस तरीके से ये लोग जो आलू अपना पाँच सौ छः सौ रुपये में खेत से बेच गए थे और आज बारह सौ रुपये, साढ़े बारह सौ रुपये के सौदों को देखकर ये कह रहे हैं कहीं सौदे नहीं हो रहे, ये झूठ है, ये ये है, वो है, अपने मन को समझा रहे हैं। लेकिन अग्नि इनके अंदर बहुत ज़्यादा धधक रही है कि आखिर किस इनको दाम कैसे मिल रहे हैं। ये वही लोग हैं जो सोनू चौधरी की बातों पर विश्वास नहीं करते थे, कहते थे अरे बकरा हुआ। ये बकने वाली बात नहीं है। आज अगर सोनू चौधरी ये बता रहा है ना आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा, आलू में कमी है, इस सब का अपना अपना आंकड़ा लगा लीजिएगा। मैं आप लोगों को बस एक ही बात बता सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में सत्तर प्रतिशत ही कोल्ड स्टोरेज भरे गए थे और अब तक उत्तर प्रदेश में अप्रैल माह में, क्योंकि मई मार्च से लेकर तीस अप्रैल हो गया आज, और आज की डेट तक दस प्रतिशत आलू जो है निकला जा चुका है कोल्ड स्टोरेज से। तो सत्तर में से दस घटा दीजिए, साठ प्रतिशत, साठ प्रतिशत मतलब बीस प्रतिशत बीज का लगा लीजिएगा, इसमें से निकाल दीजिए, साठ में से बीस गया तो चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत में आपका राशन का भी आलू है, चालीस परसेंट में आपका सी I P C जो प्रोसेसिंग वाला आलू है, जो कंपनी वाला आलू है वो भी है। तो अब आप इसमें से चालीस प्रतिशत जो है आलू आप इसे बहुत ज़्यादा मान रहे हैं, मेरी नज़र में तो चालीस प्रतिशत बहुत कम है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की खुद की डिमांड है, साथ ही साउथ की भी डिमांड है। साउथ में फरवरी तक आलू चाहिए, अगली साल फरवरी तक, हर हर साल का ये नियम है, और आप लोग सस्ती दरों पर आलू बेच रहे हैं। ये तमाम फंडे अपना रहे हैं जिससे आप लोग घबराएं और आप जो है आलू बेचें। और मैं आप लोगों से बस यही कहूँगा, चाहे वो मैं हूँ चाहे कोई यूट्यूबर हो, कि भैया आलू के प्रति जल्दबाजी मत दिखाइए। ये आलू आप लोगों को ताज पहनाएगा सोने का, क्योंकि आप लोगों को जो तीन चार सालों से घाटा उठाना पड़ रहा है ना, उसकी क्षतिपूर्ति होगी, पूर्ति तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि आलू में तीन साल बाद ही तेज़ी आती है। और अगर ये तेज़ी की साल है वो भी आप लोगों को बेसब्री कर वो कर रही है, आपको सब्र ही नहीं हो रहा है, आपको धैर्य ही नहीं है, आप तो बस लौटाई जा रहे हैं, लौटाई जा रहे हैं, और जो है जो नहीं बेच रहे वो जो है परेशान कर रहे हैं कि कब बेचें कब बेचें, अगर अब तुम्हारा क्या कहना है, अब तुम्हारा क्या कहना है। यार अभी मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर पाँच महीने हैं आलू बेचने के लिए, और अप्रैल महीने से ही आप नाक में दम कर रहे हो या ये कर रहे हो तो आप निश्चित तौर पर घाटा उठाए जाओगे। हम आप लोगों को कह रहे हैं शांति बनाए रखो, जब भी आलू में तेज़ी आएगी वो तेज़ी आपको खुद मिलेगी और चिल्ला चिल्ला के बोलेगी, देखो आज मैं सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिक रही हूँ, लेना हो तो ले लो, आज मैं अट्ठारह सौ रुपये प्रति कट्टा बिक रही हूँ, ले लो मुझे। ये बोलेगी तेज़ी है।
लेकिन आप लोग तब तक अपना आलू निकल चुके होंगे। फिर जब कहना कि भैया हम तो बहुत विश्वास कर रहे थे लेकिन हम जो है बेच के अब क्या कर सकते हैं। ऐसे ही लोग जो है हमेशा घाटा उठाते हैं, लेकिन जो धैर्यवान होते हैं, संयमवान किसान होते हैं, वो कभी भी घाटा नहीं उठाते हैं। वो सिर्फ एक ही लक्ष्य को लेकर चलते हैं कि हमें आलू अपना सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकना है, क्योंकि फरवरी तक अनवरत रूप से वहाँ पर आलू चाहिए ही चाहिए साउथ में, क्योंकि सबसे ज़्यादा आलू उत्तर प्रदेश का साउथ में जाता है, जूट वाला। और जो है जाली वाला, जाली वाले में तेज़ी भी पचास से सौ रुपये की है, लेकिन वो तेज़ी जो है महाराष्ट्र जैसी मंडियों की बदौलत मिल रही है, लेकिन ठगों की मंडी जैसे आज़ादपुर मंडी बोलते हैं, उसकी वजह से अभी तक किसी भी सूरत में नहीं मिल रही है। हालांकि ठगों की मंडी में जो है एक दो बरसात होने के बाद में तेज़ी इस आलू में भी शुगर फ्री में भी देखने को जाली वाले में मिलेगी मिलेगी। तो ऐसे में आप सभी लोग जो हैं काफ़ी धैर्य का परिचय दीजिए, ऐसा कोई भी जोखिम मत उठाइए जिससे आप लोगों को घाटा उठाना पड़ जाए। अगर हम बात करें आप लोगों के लिए बंगाल की, तो बंगाल में इस समय पर ज्योति आलू जो है पचास से सौ रुपये प्रति पैकेट की तेज़ी के साथ आज जो है कल से बिक रहे हैं। आज जो है पचास से सौ की तेज़ी और देखी गई है। अगर हम बात करें आप लोगों के लिए के बाईस की, तो के बाईस में सीधे सीधे सौ से एक सौ बीस रुपये प्रति कट्टे की जो है तेज़ी नज़र आ रही है, क्योंकि बंगाल में हम तो आप लोगों को शुरुआत से बचा चुके थे कि बंगाल जो है पैंसठ प्रतिशत से अधिक लोड नहीं होगा, और ये बात जो है प्रत्यक्ष के रूप में आप लोगों को देखने को मिल रही है। बंगाल में आलू की कमी, आलू की लोडिंग अच्छी होने और जो है मांग उससे भी अधिक होने के चलते आलू के रेटों में अच्छी खासी जो है तेज़ी जो है देखने को मिल रही है, जिसे किसान जो है भुना भी रहे हैं। क्योंकि किसानों के अंदर एक उधर भी यही है, जैसे उत्तर प्रदेश में दूध का जला छाछ को फूक फूक कर पीता है, कहाँ उन्हें छः सौ सात सौ रुपये के रेट मिलते थे, लेकिन एक साथ जो है अब हज़ार या बारह सौ के रेट मिल रहे हैं तो वो निकाल रहे हैं, वो किसी की भी नहीं मान रहे हैं। तो यही हालत है। तो वहाँ पर भी तेज़ी जो है अब बन रही है। इधर जो है साउथ की मंडियों में भी बंगाल का आलू पहुँच रहा है, तो आने वाले दिनों में यहाँ पर चार सौ रुपये प्रति कट्टे की जो है तेज़ी ज्योति आलू पे देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर ज्योति आलू ही राशन में काम आता है और ज्योति आलू ही प्रोसेसिंग सेक्टर जिन्हें फ्लैक्स बनते हैं, चिप्स बनते हैं, पाउडर बनते हैं, वो भी ज्योति आलू के में ही काम जाता है। तो ज्योति आलू के तो दाम जो है और ज़्यादा बढ़ने बढ़ने हैं। किसान साथी बात करेंगे नॉर्थ ईस्ट की मंडियों में। नॉर्थ ईस्ट की मंडी इस समय पर तेईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो की दर पर उत्तर प्रदेश की बिक रही हैं, तो वहीं इक्कीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो की दर पर जो है बंगाल की बिक रही हैं। आने वाले दिनों में अच्छी खासी जो है यहाँ पर चार रुपये किलो की तेज़ी जो है देखने को मिल सकती है। अगर बात की जाए गुजरात की, तो गुजरात में भी कुछ लोग जो हैं अपने किसानों को बर्बाद करने के मंसूबे पाले हुए हैं। व्यापारी तथाकथित जो हैं मिलकर व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य प्लेटफॉर्म पर एक घबराहट का माहौल पैदा कर रहे हैं कि अभी मंडियां और गिरेंगी, अभी ये गिरेंगी। अभी जबकि गुजरात में अहमदाबाद हो, वडवाड़ हो, सूरत हो, वडोदरा हो, भरूच की मंडी हो या भुज की मंडी हो या जामनगर की मंडी हो, एक रुपया भी किसी भी मंडी में नहीं गिरा है। मार्केट वहीं की वहीं स्थिर है। आगे पच्चीस पैसे ऊपर, पचास पैसे ऊपर हो जाता है, लेकिन अभी किसी भी मंडी में कोई भी गिरावट नहीं है। लेकिन कुछ लोग जो हैं अपने फ़ायदे के लिए, निजी फ़ायदे के लिए इस तरह की मनगढ़ंत रिपोर्ट डाल रहे हैं। लेकिन उन लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि कल एक मई है और एक मई से तुम्हारे मुंह पर एक ज़बरदस्त तमाचा पड़ने वाला है, जिसे कोई कभी आप जो है ज़िंदगी भर भूलने वाले नहीं, क्योंकि कल से गुजरात में आलू में एक ऐसी तेज़ी आप लोगों को देखने को मिलेगी जिससे आप कभी भी पीछे मुड़ के किसी भी किसान से ये नहीं कह पाने की स्थिति में होंगे कि आप आलू निकालो, आलू में ये होने वाला है। क्योंकि आलू आपके गुजरात में भी सोलह सौ रुपये से लेकर अट्ठारह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकना ही बिकना है। ऐसे तुम क्या, तुम्हारा बाप भी नहीं रोक सकता है। किसान साथियों, बात करेंगे पंजाब में, तो पंजाब में आज जो है पच्चीस रुपये से लेकर पचास रुपये प्रति पैकेट की अच्छी खासी जो है तेज़ी दर्ज की गई है और आने वाले दिनों में ये तेज़ी और ज़्यादा बढ़ेगी। और ऐसे में आप सभी किसान साथियों से हमारा यही निवेदन रहेगा कि आप जो हैं आलू में अपना जो है वर्चस्व जो है बनाकर रखिए, जिससे आपको आलू के अच्छे रेट मिल सकें। किसान साथियों, अभी हम जो है अपने खंदौली सादाबाद की बात करेंगे तो खंदौली सादाबाद में इस समय पर के एस कोल्ड स्टोरेज बरौस पर पड़ता है। यहाँ पर जो है राकेश चौधरी नगला मियाँ वालों ने, जो कि व्यापारी हैं, साउथ के लोडर हैं, जो ज़्यादातर मंडियाँ इनकी कोयम्बटूर, रामेश्वरम, तिरुचि और मदुरई के हैं, इनके द्वारा किसान हित में आलू जो है सैंतीस सत्तानवे बारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ चालीस रुपये प्रति पैकेट यानी बावन के जी की दर पर खरीदा गया है। ये किसान और कोल्ड मालिकों के लिए शुभ संकेत है। साथ ही इन राकेश चौधरी और कोल्ड मालिकों का कहना है कि किसान साथी धैर्य ना खोएं, आने वाले दिनों में अच्छी खासी जो है तेज़ी देखने को मिल सकती है। गुल्ला आलू खंदौली सादाबाद में जनरल पोजीशन आठ सौ रुपये से लेकर साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये प्रति पैकेट की। तो वहीं किर्री जिसे गोली बोलते हैं वो जो है साढ़े पाँच सौ रुपये से लेकर साढ़े छः सौ, सात सौ रुपये की दर पर है। बात करेंगे सिरसागंज की, तो सिरसागंज में भी यही स्थिति है। और बात करें अभी पूर्वांचल की, तो पूर्वांचल में गाजीपुर है, चंदौली है, मुगलसराय है, सोनभद्र है और भी कई ज़िले हैं जहां पर आलू किसानों द्वारा किया जाता है। यहाँ के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं, कोल्ड ऑनर भी हैं, पेशे से किसान भी हैं, ओपी गिरी जी। उनका ये कहना है कि अन्य हमारे यहाँ पे भी जो है हाइब्रिड आलू जो है पचास से सौ रुपये तेज़ हुआ है और हमें पूर्ण रूप से ये उम्मीद है कि हमारे किसान साथियों को इस बार जो है आलू के अच्छे रेट जो है हमारे कोल्ड स्टोरेज से प्राप्त होंगे। और हम हर किसान से यही निवेदन कर रहे हैं, कोई भी किसान जोखिम में आकर ऐसा कोई कदम ना उठाए जिसे उसे घाटा उठाना पड़े। अगर पैसे की आवश्यकता है वो हमसे बात करे, हम उसे पैसे पैसे भी देंगे, लेकिन आलू सस्ती दरों पर ना बेचे। ये एक उनका एक बहुमूल्य सुझाव भी है और उनके मंदड़ियों के मुंह पर करारा तमाचा है जो पूर्वांचल के किसानों और पूर्वांचल के कोल्ड स्टोरेज मालिकों के लिए उल्टा और गलत सोच रखते हैं कि वो ऐसे हैं, वो ऐसे हैं। आज उनके द्वारा जो पहल उठाई गई है हम उसका तहे दिल से स्वागत करते हैं। तो किसान साथियों, फर्रुखाबाद मंडी में कोल्ड स्टोरेज का आलू जो है एक हज़ार पचास से लेकर ग्यारह सौ पचास रुपये प्रति पैकेट में बिका है। तो कन्नौज में भी आलू ग्यारह सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ चालीस रुपये प्रति पैकेट में हाइब्रिड की दर पर बिके हैं। कुल मिला के आप खुद जानिए कि आप कन्नौज हो या फर्रुखाबाद हो, ये एक दो ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर आलू बहता है, क्षेत्रफल पर होता है, लेकिन यहाँ के किसानों द्वारा जो है आलू किया जाता है वो सिर्फ हाइब्रिड आलू ही किए जाते हैं। उनमें कोई भी सैंतीस सतानवे या जो चिप्सोना या अन्य प्रजातियाँ नहीं होती हैं जो कि लॉन्ग लास्टिंग ड्यूरेबल होती हैं। ये टोटल जितनी भी वैरायटी होती हैं इनका ग्रेस पीरियड मात्र तीन से चार महीने का होता है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि जब हाइब्रिड आलू में तेज़ी है और यहाँ के कारोबारियों के मुताबिक यहाँ पर हाइब्रिड आलू में भी तीन सौ से चार सौ रुपये प्रति पैकेट की तेज़ी जो है बन सकती है। ऐसे में आप सभी लोग, चाहें आप ऑल इंडिया के कहीं के भी हों, खास करके उत्तर प्रदेश के कहीं के भी हों, यदि आपके पास में हाइब्रिड आलू है तो टेंशन फ्री सुकून सी ज़िंदगी जियो, शांति से जियो, जिससे आपको आलू के अच्छे रेट प्राप्त हों। ऐसा कोई भी जोखिम मत उठाना जिससे आप लोगों को नुकसान उठाना पड़ जाए। बहरहाल वीडियो में हमारे साथ में।